अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। ऑस्ट्रेलियन ओपनर बल्लेबाज ट्रेविस हेड इस बंदे ने स्कॉटलैंड के ख़िलाफ़ टी ट्वेंटी मैच में नए रिकॉर्ड्स का अंबार लगा दिया। ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड के दरमियान नाज़रीन तीन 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 टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज़, पहला टी ट्वेंटी ट्रेविस हेड हुई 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 हुई, मैं कहता हूँ जी लाजवाब और हैरान कर दिया। ये ये वही ट्रेविस हेड हैं जिन्होंने 2023 के वर्ल्ड कप के फाइनल में अहमदाबाद इंडिया के खिलाफ शानदार सेंचुरी बना के इंडिया के मुंह में से फाइनल खींच लिया। और आज <clears throat> ये ट्रेविस हेड इन्होंने नए रिकॉर्ड लगा दिए नाज़रीन टी ट्वेंटी के अंदर। स्कॉटलैंड ने पहले बैटिंग करते हुए 154 रन्स बनाए थे। जवाब में आपको पता 156 रन्स ऑस्ट्रेलिया ने किए और सिर्फ और सिर्फ 58 बॉल्स पे 9.4 ओवर्स में मैं कहता हूँ जी ट्रेविस हेड ने मार मार के मार मार के भरता बना दिया। और यकीन करें ऐसी तूफानी इनिंग्स खेल गए उन्होंने अपने तेज़ तरीन फिफ्टी सतारह बॉल्स पे बना के वर्ल्ड रिकॉर्ड लगा दिया। पावर प्ले के छः ओवर्स में एक सौ इकतीस रन, जी पावर प्ले के छः ओवर जो थे एक सौ इकतीस रन बोर्ड में लगा दिए नाजरीन। मैं मैंने जब मैच देखा तो मैंने कहा ये बंदा किस चीज़ का बदला लेने के लिए आ गया। ये स्कॉटलैंड के बॉलर्स वो बेचारे बस यूं आसमान की तरफ ही देख रहे थे, वो बॉल करते थे फिर आसमान की तरफ, सारे फील्डर भी आसमान की तरफ देखते थे, लेकिन ट्रेविस हेड ने जनाब जी उनको भिगो भिगो के मारा। ट्रेविस हेड ने आ, बता दिया दुनिया को कि अब मैं ओपनिंग का आगाज़ किया करूंगा ऑस्ट्रेलिया की जानिब से, क्योंकि डेविड वार्नर आ, उन्होंने तीनों फॉर्मेट से क्रिकेट के लिए रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया था और 2024 का लास्ट वर्ल्ड कप था उन्होंने जो खेला, उसके बाद ट्रेविस हेड ने तो मैं कहता हूं जनाब आ, देखें बात यह है कि टीम जितनी मर्जी छोटी हो, लेकिन इंटरनेशनल टीम तो है स्कॉटलैंड और उसके पास अच्छे प्लेयर्स हैं, अच्छे बॉलर्स हैं, लेकिन ट्रेविस हेड ने आ, जो है वो पता नहीं किस चीज़ का गुस्सा निकाल दिया इन बच्चों के ऊपर और 80 रन भी आउट हो गए। तो मैंने कहा था कि ये तेज़ तरीन टी ट्वेंटी की सेंचुरी भी ठोक के जाएंगे, लेकिन उनका मिड ऑन के ऊपर कैच हो गया और वो मुंह लटका के वो ख़ुद भी मायूस हो गए थे कि यार ये शॉट आधी अधूरी क्यों खेल दी मैंने। और वहाँ पे आ, बनता भी था कि वो जिस तरह उन्होंने रिकॉर्ड लगाए दस ओवर पहले, दस ओवर पूरे होने से पहले 160 156 को चेज़ कर गए, सतारह बॉल्स पे उन्होंने अपनी सेंचुरी स्कोर लगा दिए और 80 रन्स की ज़बरदस्त इनिंग्स खेल के उन्होंने दुनिया में एक नया कोहराम मचा दिया। और आप जानते हैं कि इस आ, मैच के अंदर आ, जब से टी ट्वेंटी क्रिकेट शुरू हुई है नाजरीन, इस मैच के अंदर उन्होंने बहुत सारे रिकॉर्ड लगा दिए। मैं तो मतलब आ, गिन ही नहीं पाया, मैं मतलब मेरी सेंस ने भी काम करना छोड़ दिया कि कौन सा रिकॉर्ड याद रखूं या कौन लिख के तो नहीं रखे हुए। और मैं फिर इसको गूगल के ऊपर सर्च करने के लिए बैठा भी नहीं, मैं कि मतलब कौन कौन से टी ट्वेंटी के जो हैं वो वर्ल्ड रिकॉर्ड हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है नाजरीन, उन्होंने ये मैच जो स्कॉटलैंड के अगेंस्ट जीता खेला, उन्होंने इसके अंदर सारे फीती फीती कर दिए। और आ, मेरे ख्याल से ट्रेविस हेड जो हैं वो आने वाले वक्त के नाजरीन, ये बात मेरी नोट कर लीजिएगा, ट्रेविस हेड आने वाले वक्त के बहुत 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 बड़े स्टार बनने के लिए जा रहे हैं। बाकी आ, दो मैच हैं, उनके उनकी भी बात करेंगे जब मैचेस होंगे, अपने अख्ताम को पहुंचेंगे, आ, उनका जो रिज़ल्ट होगा, रिज़ल्ट आपके सामने है तीन ज़ीरो, तो वो भी रिज़ल्ट आपके सामने लेके आएंगे, उस पर भी बात करेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट व्लॉग के साथ फिर मुलाकात होगी।